हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम अंजू है और आपका मेरे यूट्यूब चैनल Badhan creations में बहुत ही स्वागत है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो में मैं आपके साथ ये बहुत ही सुंदर बॉर्डर बनाना शेयर करूंगी। आप चाहें तो इसे पूरे sweater में भी बनाएंगे तो भी ये बहुत सुंदर लगता है। ये two color के कॉम्बिनेशन में मैंने ये डिज़ाइन बनाया हुआ है और इसको अगर आप बनाना सीखना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा ताकि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। देखिए कितना सुंदर डिज़ाइन है और ये कितना सुंदर खिल के आएगा, इसे आप देख के ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। देखिए मैं थोड़ा नज़दीक से आपको दिखाऊं तो ये देखिए कितने अच्छे ये फ्लावर बन के आए हैं और ये कितनी अच्छी लुक में हमारे पास शो हो रहा है। तो इस तरह के अगर आप डिज़ाइन को पूरी sweater में बनाएंगे तो भी बहुत सुंदर लगता है, अगर आप सिंपली इसका बॉर्डर ही बनाएंगे तो भी ये बहुत सुंदर लगता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले मैंने इसके लिए फंदे डाल लिए हैं, तो ये हमारे उल्टे फंदे हैं। सबसे पहले हम इसकी सीधी रो को लेके आएंगे। तो सीधी रो के लिए हमारा पैटर्न ये है कि हम पहले फंदे को बिना बुने ही उतारेंगे और सारी रो को हम उल्टा बुनेंगे। देखिए ऐसे और फिर ऐसे। उल्टी रो वही होती है जिसमें हम सारे के सारे फंदों को अपनी तरफ को बुनते हैं इस तरह से, जिस तरह मैं आपको दिखा रही हूँ। पहली रो हमारी ये ऐसे रहेगी, इसे हम रो वन नहीं बोलेंगे। रो वन हमारी आगे से स्टार्ट होगी। ये सिर्फ हम उल्टे फंदों को सीधी साइड पे टर्न करने के लिए इन फंदों को उल्टा बुन रहे हैं। तो जब भी हम इस तरह के फंदे डालते हैं तो पहली रो को हम ऐसे ही बुन के सीधी साइड को अपनी साइड को टर्न करेंगे। इस तरह से मैंने इसे बुन लिया है। उसके बाद ये देखिए हमारे पास ये सीधी रो आ गई है। यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होगा जो भी हम डिज़ाइन बनाने जा रहे हैं। देखिए अब हम पैटर्न बनाएंगे। तो पैटर्न बनाने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, फर्स्ट फंदों को हम सीधा बुनेंगे इस तरह से। देखिए इस तरह से मैंने सारी रो को सीधा बुन लिया है। ये हमारी रो वन होगी। आप चलते हैं रो टू पे। तो देखिए रो टू पे कैसे करना है। पहले फंदे को बिना बुने उतारा, धागे को बाहर की तरफ को टर्न किया और इस तरह से सीधी रो को बुनेंगे।
गाइज, इससे पहले भी मैंने आपके साथ knitting की डिज़ाइन और बॉर्डर बनाना शेयर किए हुए हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो ज़रूर विज़िट करिएगा और कोई भी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आ, मुझे बहुत खुशी होती है कि जो भी मैं डिज़ाइन आपके साथ शेयर करती हूँ उसे आप भरपूर प्यार दे रहे हैं। आशा करती हूँ इस वीडियो को भी आप भरपूर प्यार देंगे। ये देखिए, इस तरह से हमने ये रो टू को बुन लिया है। देखिए रो टू पे ये हमारा डिज़ाइन इस तरह से आएगा। अब चलिए रो थ्री पे, रो थ्री पे हम उल्टी रो बुनेंगे इस तरह से। रो थ्री पे हम सारे के सारे फंदों को उल्टा बुन रहे हैं इस तरह से। अगर आप इस डिज़ाइन को एंड तक देखेंगे तो आपको बनाना बहुत आसान लगेगा और अगर आप इसे स्किप करते जाएंगे और लास्ट पे देखेंगे तो आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा। इसलिए स्टेप बाय स्टेप आप पूरी वीडियो को ज़रूर देखिएगा और कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए, यहाँ पे हमारी ये रो थ्री हो गई। देखिए ये रो थ्री, रो थ्री पे ये यहाँ तक आ गया। अब रो फोर पे, रो फोर पे पहले फंदे को बिना बुने उतारेंगे और अपनी साइड को सारे फंदे बुनेंगे जो ये इसकी उल्टी साइड है। तो फोर्थ रो में भी हम सारे के सारे फंदों को उल्टा बुनेंगे। ये देखिए, ये हमारे पास फर्स्ट रो पे सीधा बुना था, सेकंड रो पे भी सीधा बुना था, थर्ड पे हमने उल्टा बुना, फोर्थ पे भी उल्टा बुना। अब आगे हैं फिफ्थ रो में। तो देखिए फिफ्थ रो में क्या करना है, पहले फंदे को बिना बुने लेंगे और इस तरह से सारे फंदों को उल्टा बुनेंगे। हम एंड पे पहुंच गए तो एंड पे हमारे ये सारे फंदों को हमने उल्टा बुन लिया। देखिए उल्टा बुन लिया। उसके बाद नेक्स्ट रो पे आगे हैं तो ये हमारी कौन सी रो है, सिक्स्थ रो। सिक्स्थ रो में सारे फंदों को उल्टा ही बुनेंगे इस तरह से। ये देखिए ये हमने उल्टा बुन लिया। अब आगे हैं हम सेवन्थ रो पे। तो यहाँ से हमारा डिज़ाइन शुरू होगा। यहाँ पे हम नेक्स्ट कलर यूज़ करेंगे। देखिए नेक्स्ट कलर को कैसे यूज़ करना है। देखिए स्टार्टिंग में हम पहले दो फंदों को ऐसे ही लेंगे ये, उसके बाद हम सात फंदे, एक दो तीन चार पाँच छ सात, ये हो गए सात फंदे। ठीक है, सात फंदों के बाद देखिए नेक्स्ट पे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात हैं तो जो फोर्थ है तीन इधर से छोड़े, तीन इधर से छोड़े और जो बीच वाला फंदा है उसके बिल्कुल नीचे से ऐसे हम एक लूप निकालेंगे। देखिए ये लूप निकाल दी और नेक्स्ट फंदे को बुन लिया। एक, यहीं से हम फिर से लूप निकाल रहे हैं, ये हो गया दो, फिर से लूप निकालेंगे, ये हो गए तीन, फिर से लूप निकालेंगे तो ये हो गए चार, फिर से लूप, देखिए चार हो गए। अब फिर से लूप निकालेंगे तो देखिए यहाँ से ऐसे लूप निकाली तो ये पाँच हो गए। अब नेक्स्ट पे फिर से इस साइड से मैं लूप निकाल रही हूँ, आपको जैसे भी आसान लगे लूप निकालने के लिए आप वैसे निकाल सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ से निकाली, ये सिक्स्थ, फिर से लूप निकाली और फिर ये सात, देखिए ये सात लूप मैंने निकाल दी हैं। उसके बाद फिर से सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, देखिए सात हो गए। उसके बाद हम यहाँ पे फिर से लूप बनाएंगे। देखिए दो चार छः सात, यहाँ चौथे वाले के बिल्कुल नीचे से हम यहाँ से लूप निकाल रहे हैं। देखिए कहाँ से निकालनी है ये ज़रा ध्यान से देख लीजिए। एक दो तीन और ये चौथा फंदा है, चौथे फंदे के बिल्कुल जहाँ से हमने फर्स्ट रो स्टार्ट करी थी वहाँ से हमने इस लूप को निकालना है, यहाँ से। देखिए एक, यहाँ से फिर से लूप निकालेंगे तो ये होगी दो, यहाँ से फिर से लूप निकालेंगे तो ये होगी तीन, यहाँ से फिर से लूप निकालेंगे तो ये होगी चार। अब यहाँ से लूप निकाली, देखिए यहाँ से लूप निकालेंगे तो ये एक लूप निकाल ली और साथ वाले फंदे को बुन लिया तो ये हो गए पाँच। फिर नेक्स्ट फिर लूप निकालेंगे तो देखिए ये हो गए छः, नेक्स्ट पे फिर लूप निकालेंगे तो ये हो गए सात। आप इन फंदों का पैटर्न छोटा या बड़ा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैंने सात सात फंदों को डिवाइड किया हुआ है। देखिए ये सात हो गए। उसके बाद लास्ट के तीन फंदों को हम ऐसे ही बुन लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने इसे कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए नेक्स्ट रो में क्या करना है। अब जो हमने लूप्स निकाली थी और उसके साथ वाले फंदे हैं, जो लूप है उसे हम कैसे बुनेंगे और सिंपल फंदों को हम कैसे बुनेंगे वो ज़रा ध्यान से देखिए। देखिए यहाँ से कैसे पता चलेगा, फर्स्ट फंदे को बिना बुने उतारा, उसके बाद धागे को पीछे किया, फिर देखिए एक, दो। तो देखिए ये लूप के बाद का फंदा है, तो इस साइड जब भी ये फंदा आएगा तो हम धागे को अपनी साइड घुमा लेंगे। और देखिए एक ये बुन लिया, ये लूप है तो लूप को ऐसे ही आपने सिलाई में ले लेना है, इसे बुनना नहीं है। देखिए यहाँ से इसे फिर लूप को छोड़ देंगे, नेक्स्ट को बुनेंगे, लूप को छोड़ दिया, नेक्स्ट को बुनेंगे, लूप को छोड़ दिया, नेक्स्ट को बुन देंगे। इस तरह से जितनी भी हमने लूप बनाई हुई है उन्हें हम छोड़ के नेक्स्ट फंदे को बुन लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने इसे बुन लिया है। और यहाँ पे हमने देखिए यहाँ पे हमने ये लूप बनाई थी, स्टार्टिंग से लूप बनाई थी, तो हम इसे लूप तक ही बुनेंगे। उसके बाद धागे को बाहर की तरफ को करते हुए अब ये लूप के बाद का फंदा है तो हम इसे ऐसे बुन लेंगे और लूप यहाँ पे आएगी। तो ये देखिए ये लूप है, लूप को छोड़ दिया, नेक्स्ट बुना, लूप को छोड़ दिया, नेक्स्ट को छोड़ दिया, लूप ये बुन लिया, लूप छोड़ा, एक बुन लिया, लूप को छोड़ा, एक बुन लिया, और इस तरह से हम यहाँ तक पहुँच गए। देखिए लूप से स्टार्ट किया था तो यहाँ तक हम लूप पे पहुँच गए हैं। उसके बाद धागे को पीछे की तरफ को करेंगे और देखिए यहाँ से हम सारे फंदों को, ये लास्ट का फंदा आ गया तो ये देखिए यहाँ तक आ गए। ये देखिए ये कुछ इस तरह से दिखेगा आपको। अब इस तरह से दिखने के बाद हम नेक्स्ट धागे को यूज़ करेंगे। तो देखिए कैसे करना है। सबसे पहले हम नेक्स्ट धागे को ले लेंगे और देखिए ये इस तरह से जितने भी आपके सारे के सारे फंदे हैं उन्हें हम सबसे पहले सीधा ही बुनेंगे। जहाँ लूप आएगी वहाँ ज़रा ध्यान से देखिएगा। ये देखिए यहाँ तक पहुँच गई। तो जितने भी आपके पास फंदे हैं उन सारे फंदों को ऐसे देखिए अंदर वाली साइड से ऐसे बाहर की तरफ को ऐसे कम करते जाएंगे, जिससे हमारी लूप, जो भी हमारी लूप के साथ फंदे बड़े थे उन्हें हम कम कर देंगे। देखिए यहाँ से ऐसे, यहाँ बीच से हम सिलाई को डालते हुए यहाँ से हम दो का एक करेंगे और यहाँ पे भी हम दो का एक करेंगे। तो देखिए इस तरह से अब हम आगे पहुँच गए हैं। तो देखिए तीन चार पाँच छः सात, देखिए सात सीधे आगे। उसके बाद नेक्स्ट देखिए ये लूप आ गई और ये फंदा आ गया। तो लूप के साथ हमें फंदे को ऐसे कम करना है, यहाँ से यहाँ, देखिए यहाँ से भी लिया, दो हो गए, तीन, चार, पाँच, देखिए यहाँ पे पहुँच गए। तो यहाँ पे हमारी लूप के साथ वाला फंदा है ये, तो ये हो गए छः। अब नेक्स्ट लूप को नेक्स्ट वाले फंदे के साथ कम करेंगे तो ये हो गए सात। देखिए यहाँ से सात, ये सात हो गए। और बाकी फंदों को हम सीधा ही बुन लेंगे। तो ये डिज़ाइन के बाद हमारी फिर से फर्स्ट रो स्टार्ट हो गई है। अब देखिए अब आगे हैं सेकंड रो पे। फर्स्ट फंदे को बिना बुने लेंगे यहाँ पे, और ये हमारी डिज़ाइन की सेकंड रो स्टार्ट हो गई है। जैसे हमने स्टार्टिंग में किया था, सारे के सारे फंदों को सीधा ही बुनेंगे। फर्स्ट रो में हमने सीधा बुन के आ, कम करा है जो भी हमने बढ़ाए थे इस तरह से। अब देखिए रो के एंड पे पहुंच गए। अब आ गई है हमारी रो थ्री। ये देखिए आपको डिज़ाइन दिखना शुरू हो गया होगा। अभी मैं आपको थोड़ा सा और बता देती हूँ। अब हमारा आ, हमने सेम इस तरह से ये रो बनानी है। One two three four five six, six rows तक हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। तो ये दो रो कंप्लीट हो गई हैं। अब आगे हैं तीसरी रो पे। आपको बस इसी चीज़ का ध्यान रखना है कि हमने लूप को कैसे कम करना है और लूप कहाँ पे लेनी है। अगर आपको ये चीज़ें समझ में आ गई तो आप इस पैटर्न को बहुत आसानी से बना सकते हैं। थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है कि आपको सेंटर पॉइंट डिवाइड करके जहाँ से हम सेंटर से लूप निकालें वो आ, सही पॉइंट से निकलेंगी तो आपका डिज़ाइन भी ख़राब नहीं होगा और बिल्कुल परफेक्ट आएगा। ये देखिए ये रो थ्री हो गई। अब आगे रो फोर पे, रो फोर पे हमने सारे फंदों को उल्टा ही बुना था। ये लास्ट पे हम पहुंच गए और ये हो गई है हमारी फोर्थ रो। अब चलते हैं फिफ्थ रो पे। देखिए उल्टा ही बुनना है इस तरह से सारे फंदों को हम उल्टा ही बुनेंगे। तो ये हमारी फिफ्थ रो चल रही है। जैसे हमने पैटर्न को शुरू में बनाया था उसी तरह से हम इसकी रो वन से स्टार्ट करते हुए रो फाइव पे पहुंच गए हैं। ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको नेक्स्ट रो में डिज़ाइन बनाने में दिक्कत ना हो, तो इसलिए मैं आपको दो बार डिज़ाइन बना के बताने वाली हूँ ताकि सेंटर को कैसे डिवाइड करना है वो भी आपको ध्यान से पता चल जाए और जिससे आप इस डिज़ाइन को बहुत अच्छी तरह से बना पाएँ। और sweater की बॉर्डर में भी आप इसे बना सकते हैं, लेडीज़ sweater में। और ये बहुत सुंदर पैटर्न है और दो color का कॉम्बिनेशन है। ये देखिए अब आगे हैं हम सिक्स्थ रो पे। तो ये हमारी सिक्स्थ रो है। अब सिक्स्थ रो के बाद ये पैटर्न हमारा सिर्फ आठ रो का है। तो अगर आपको आठ रो अच्छी तरह से समझ आ गई कैसे हमने कहाँ पे लूप्स बनानी है और कहाँ पे हमने उन्हें घटाना है, अगर ये चीज़ें आपको समझ में आ गई तो आप इस पैटर्न को बहुत ईज़िली बना सकते हैं। ये हमारा सिक्स्थ रो कंप्लीट हो गया है। अब चलिए सेवन्थ रो पे। तो सेवन्थ रो पे हमारा डिज़ाइन शुरू होगा। तो देखिए सेवन्थ रो में हम कैसे फंदों को डिवाइड करेंगे। तो ये देखिए यहाँ के भी सात फंदे, यहाँ के भी सात फंदे, और ये जो हमारे ये फंदे हैं इसके ऊपर जो सात फंदे हैं ये हमारे उल्टे आ जाएंगे और यहाँ पे हमारा दो जगह पे अब डिज़ाइन आएगा। तो देखिए कैसे करना है। देखिए स्टार्टिंग में हमने दो फंदे यहाँ से छोड़े थे, ये देखिए। अब हमारे नेक्स्ट के सात फंदे, देखिए यहाँ पे दो चार छः सात, देखिए ये वाला फंदा हमारा इसके साथ का है, जो ये वाला फंदा है वो इसके साथ का है। तो दो चार छः सात, तो ये सात फंदों को हमने डिवाइड करना है। तो देखिए कैसे करना है, एक दो तीन चार के बिल्कुल नीचे यहाँ से हम इसकी लूप निकालेंगे। देखिए यहाँ से, जहाँ से हमारा वाइट वाला थ्रेड स्टार्ट हुआ था, देखिए यहाँ से, तो यहाँ से आपने ये लूप निकाल ली और लूप निकालने के बाद ये हो गया एक, यहीं से हम दूसरी लूप निकालेंगे, ये हो गया दो, यहीं से नेक्स्ट लूप निकालेंगे, देखिए कैसे निकालनी है, तीन। आपको जैसे भी आसान लगे लूप को बनाना वैसे आप बना सकते हैं। तो देखिए ये चार, यहाँ से मैं कुछ लूप निकाल रही हूँ लेफ्ट वाली साइड से सिलाई के साथ, पाँच, छः और ये सात। तो देखिए सात फंदों के साथ मैंने इसे बना दिया है। अब यहाँ से हम सात फंदे सीधे लेंगे, दो तीन चार पाँच छः सात, देखिए सात ले लिए। उसके बाद हम यहाँ से लूप्स निकालना शुरू करेंगे। तो एक दो तीन चार, चार के बिल्कुल नीचे यहाँ पे हम इसकी लूप बनाना शुरू करेंगे, एक दो, तीन, चार, देखिए पाँच, छः और ये सात। सात लूप होगी यहाँ तक। सात लूप के साथ ये नेक्स्ट फंदे को बुन लिया है तो ये सात कंप्लीट हो गए हैं। उसके बाद नेक्स्ट के सात फंदों को ऐसे ही बुनेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। देखिए लास्ट में जो फंदे बच गए हैं उन्हें हम ऐसे ही बुन लेंगे। तो ये देखिए मैंने इन्हें बुन लिया है। देखिए आपको डिज़ाइन दिखना शुरू हो गया होगा। उसके बाद हम नेक्स्ट रो पे पहुंच गए हैं। ये हमारी एट्थ रो है। तो जो हमारी लूप वाले फंदे हैं वहाँ पे ही हम आ, सीधे और उल्टे फंदों का जो लॉजिक है वो करेंगे। तो यहाँ पे हम सारे के सारे फंदों को सीधा ही बुन लेंगे, जो लूप जहाँ तक हमारी लूप के साथ वाला फंदा शुरू नहीं होता। देखिए यहाँ पहुँच गए हैं और ये हमारा लूप के साथ वाला फंदा शुरू हो गया है। तो फर्स्ट वाले फंदे को सीधा बुनेंगे और एक लूप को ऐसे छोड़ देंगे। नेक्स्ट बुना, लूप को छोड़ा, नेक्स्ट बुना, लूप को छोड़ा, नेक्स्ट बुना, लूप को छोड़ दिया। इस तरह से हम सारे फंदों को ऐसे ही बुनेंगे जहाँ पे लूप है। देखिए यहाँ से हमने लूप को स्टार्ट किया था तो यहाँ पे कोई भी फंदा नहीं आएगा। तो यहाँ पे हम धागे को बाहर की तरफ को करते हुए सात फंदों को उल्टा बुनेंगे, तीन, चार, सीधा बुनेंगे, पाँच, छः, सात। देखिए सात हो गए। उसके बाद धागे को अपनी साइड किया, एक, लूप को छोड़ दिया, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये हो गए सात। उसके बाद ये मैंने फंदों को सीधा ही बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए यहाँ पे आपको डिज़ाइन दिखना शुरू हो गया होगा। इस तरह से ये डिज़ाइन उभर के आएगा।
ये देखिए कुछ फंदे हमारे इस तरह से, और ये सेंटर में डिज़ाइन बनता जाएगा। पहले यहाँ पे था तो अब इनके सेंटर में आ गया, नेक्स्ट वाले पे यहाँ पे इसके इन दोनों इस रो के सेंटर में आ जाएगा। सात फंदों को आप डिवाइड करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट में हम रो वन ही स्टार्ट करेंगे। तो रो वन के लिए आपको हमेशा ध्यान रखना है कि हमने जो लूप बनाई हुई है उन लूप्स को घटाना है। तो देखिए ये लूप के बिल्कुल साथ वाला फंदा है, तो आपको यहाँ से सिलाई को लेते हुए इन फंदों को कम करना है। तो देखिए यहाँ से लेंगे और कम कर देंगे, यहाँ से लेंगे कम कर देंगे। इस तरह से हम सात फंदों को कम कर देंगे। इस तरह से हम इन्हें कम करते जाएंगे इस तरह से। ये लूप के बिल्कुल साथ वाला फंदा है तो इसे भी हम यहाँ से पीछे वाली साइड से कम करेंगे। देखिए कितनी अच्छी तरह से सफाई से आया है। उसके बाद नेक्स्ट के फंदों को सिंपली ही सीधा बुनना है आपको। जहाँ पे लूप्स आएंगी वहीं पे हम इन्हें कम कर देंगे। ये देखिए यहाँ लूप आ गई, तो लूप के बिल्कुल यहाँ से ऐसे, यहाँ से आपको यहाँ से नहीं बुनना है, आपको बीच से ऐसे कम करते जाना है। दो, देखिए तीन, देखिए चार, पाँच, छः और ये सात। देखिए और बाकी फंदों को हमें सिंपली सीधा ही बुनना है। ये देखिए ये हमारा डिज़ाइन बनना शुरू हो गया है और ये इस तरह से दिखेगा। अगर मैं इसे आपको थोड़ा सा और बना के बताऊं तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा, जैसे आपको साथ मैंने पहले शेयर किया था। ये देखिए कितना सुंदर पैटर्न है और ये कितना सुंदर लगेगा देखने में, आप खुद देख के बता सकते हैं। ये देखिए कितना सुंदर ये उभर के आया हुआ है और ये कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, आप खुद देख के बताइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा। ये देखिए इस तरह से आप इन डिज़ाइन को वो अपने किसी भी sweater में, जैकेट में, बच्चों की sweater में, पूरी sweater में भी बनाएंगे तो ये बहुत सुंदर लगेगा। ये दो color का कॉम्बिनेशन बहुत प्यारा लग रहा है। अब मैं आपके साथ बताती हूँ कि मैंने इससे जो sweater बनाई हुई है उसे मैंने किस तरह से बनाया हुआ है। ये ये एक sweater का डिज़ाइन मैं आपके साथ दिखा रही हूँ। देखिए इसमें मैंने इसके बॉर्डर बनाया हुआ है सेम इस तरह से। ये देखिए सेम इस तरह से मैंने इसका बॉर्डर बनाया हुआ है और इस तरह के बॉर्डर को बनाते हुए मैंने इसे डिज़ाइन किया हुआ है। और इसकी स्लीव्स पे भी मैंने जिस तरह से ये पैटर्न शो किया हुआ है, इस तरह से ही सेम पैटर्न को बनाते हुए मैंने इसे स्लीव्स में भी बनाया हुआ है, दोनों स्लीव्स पे। ये देखिए दोनों स्लीव्स पे सेम पैटर्न रिपीट किया हुआ है जो मैंने आपको अभी सिखाया हुआ है। और ये इसकी बैक साइड है, ये देख लीजिए। ये देखिए बैक साइड पे भी मैंने इसे बनाया हुआ है। तो आपको मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप इसे किस चीज़ के लिए ट्राई करने वाले हैं वो भी अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर कोई क्वेरी हो तो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़िए रहिएगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.